A jet of enemy is flying along the curve Y is equal to X square plus 2 and a soldier is placed at the point 3,2 Find the minimum distance between the soldier and the jet ये question applications of derivative class 12 mathematics से लिया हुआ एक important question है जो कि 2015 में आया हुआ है तो अगर आप मेरे चैनल दमैस गुरुदेव पे नए हैं तो मेरे चैनल दमैस गुरुदेव को सबस्काइब करें और बैल आइकन जुरुद दोआ दें तो जैसा कि आपको दिया हुआ है कि यहां पर जो jet जो है वो इस तरह से उड़ रहा है कि वो एक पेरबोला की शेप बना रहा है जो कि Y is equal to X square plus 2 से define हो रहा है तो ये तो हुआ उसका जो है path हो गया jet का जिस पे वो चल रहा है और ये जो है एक इसके उपर एक point हम ले लेते हैं P और जिसका P जो है उसको X, Y से define करेंगे और वो जो है P point क्योंकि इस पेरबोला के उपर है और शोलजर जो है उसका जो situation है वो जहां पर स्थित है वो point हमारे को दिया हुआ है 3,2 तो हमारे को इस question में निकालना है कि वो minimum distance निकालना है P और 3,2 के बीच का जिसे हम A से define करेंगे वो minimum distance हमारे को जट का और शोलजर के बीच का निकालना है तो यहां पर हमने सारी situation clear लिख दी कि Y is equal to X square plus 2 उसका path है P X, Y जो है एक position है जट की किसी time पे और शोलजर की position वाला point A जो है वो 3,2 है अब AP जो है यानिके दोनों के बीच का distance जो है point P और शोलजर की position के बीच में वो X minus 2 के square plus Y minus 2 के square का square root हुआ और इसमें क्योंकि उपर Y is equal to X square plus 2 है तो Y minus 2 जो है X square हुआ तो X square का square जो है X की power 4 हो जाएगा तो X minus 3 के square को खोलेंगे तो X square minus 6X plus 9 और X square का square जो है वो X की power 4 हो गया X raise power 4 तो इसको जो है हम लिखेंगे X raise power 4 plus X square minus के 6X plus के 9 तो ये सारा जो है distance जो है X की terms में हमारे पास आ गया तो अब हम इसका square root हटाने के लिए इसका AP का square कर देंगे तो ये हो जाएगा X raise power 4 plus X raise power 2 minus में 6X plus के 9 तो इसको जो है हम अगर distance को S से define करें जो distance का square है दरसल तो DS upon में DX जो होगा यानिकर इनका derivative जो होगा वो होगा 4 times of X cube plus 2X minus 6 तो ये जो है इसको maximum minimum निकालने के लिए इसको 0 के equal रख देते हैं तो 0 के equal रख देने से हमारे पास maximum और minimum values की आतियाव क्योंकि ये cubic equation बन गई तो इसमें X is equal to अगर हम 1 रखते हैं तो देखिए ये हो गया 4 और 1 की power 3 और plus के 2 into 1 minus 6 जो की 4 plus 2 minus 6 यानिके 0 के equal हो गया तो इस तरह से X is equal to 1 इसको satisfy कर रहा है इसका मतलब X minus 1 जो है DS upon में DX का एक यानिके इस दिये होए polynomial 4X cube plus 2X minus 6 का एक factor हो गया तो ये जो है इसका factor है तो X minus 1 से अगर इस polynomial 4X cube plus 2X minus 6 को divide करते हैं ये जो हो गया 4X square plus 2X minus 6 हुआ फिर ये दुबारा से 4X से जाएगा तो 4X को X से multiply करेंगे तो 4X को और 4X को minus 1 से करेंगे तो minus के 4X होंगे और फिर जो है इसको subtract करेंगे तो 4X square से 4X square कट गया और ये हो गया 6X plus के और minus के 6X अब ये plus के 6 से जाएगा तो 6 को X से करेंगे तो 6X और 6 को minus 1 से करेंगे तो minus के 6 आएगा और ये दोनों cancel हो जाएगे इस तरह से दूसरा factor जो है वो आएगा 4X square plus 4X plus 6 लेकिन इसके जो दो value आई है X minus 1 और दूसरी जो है 4X square plus 4X plus 6 इसमें जो 2 common ले ले लेते हैं तो X square plus 2X और plus के 3 हैं अब क्योंकि B square जो है यानिके 2 का square जो है 4 हुआ लेकिन minus के 4 है AX यानिके 4 इंटु में A1 और A1 है और C 3 है वो क्योंकि 0 से negative value दे रहा है इसका मतलब वो imaginary factors देगा इसलिए X minus 1 ही इसका एक real factor है तो इसको X की value 1 रख देंगे अगर Y is equal to X square plus 2 से तो Y की value जो है वो 3 आती है तो इसका मतलब यह हुआ कि X जो है वो 1 है और Y 3 है यानिके P का जो position है वो 1 3 हुई तो अब इसके बीच का जो minimum distance हुआ AP वो हमारे को निकालना है तो X की जगा 1 रखेंगे और Y की जगा जो है हम 3 रख देते हैं तो 1 माइनस 3 का square प्लस में 3 माइनस 2 का square तो यह माइनस के 2 का square हुआ और 3 माइनस 1 यानिके 1 का square हुआ तो 2 का square हो गया 4 और 1 का square 1 तो 5 4 प्लस 1 हो गया 5 तो square root of 5 जो है minimum distance जो है जेट का और soldier के बीच का आता है तो अगर आप मेरे वीडियो को पसंद करते हैं तो मेरे चैनल को subscribe करें और playlist में जाके बाकी वीडियो भी देख सकते हैं